सो हेलो एवरीवन, हमने पिछले पार्ट में देखा था कि सुनबे बीएमली से रिवेंज लेने के लिए तैयार हो जाती है और यौन सांग के पास एडवाइस लेने के लिए गई हुई होती है, जिस पर हमारा यौन सांग सुनबे को यही एडवाइस करता है कि यौन सांग और सुनबे एक साथ रिलेशनशिप में आ जाते हैं। भले ही यहाँ पे यौन सांग ने ये फेक रिलेशनशिप की बात कही होती है, लेकिन सुनबे को ये लग रहा होता है कि यौन सांग इस प्लान के थ्रू जो है सुनबे के और भी ज़्यादा क्लोज जाना चाहता है, जिस वजह से हमारी सुनबे यौन सांग के इस प्लान को कैंसिल कर देती है और वहाँ से निकल जाती है ये कहते हुए कि वो कोई और प्लान सोच लेगी। लेकिन ऑब्वियस सी बात है, सुनबे के पास कोई अलग सा प्लान था नहीं। सुनबे शुरुआत में सोचती है कि वो बीएमली के पास जाएगी और पूरे ऑफिस के सामने जो है बीएमली का काला सच सामने लाएगी, लेकिन ये प्लान भी हमारी सुनबे को ज़्यादा कुछ अच्छा नहीं लगता है। जिसके बाद हमारी सुनबे सेकेंडली ये सोचती है कि वो डायरेक्टर ली को सब कुछ सच सच बता देगी और ऑब्वियस सी बात है डायरेक्टर ली की बहन को कोई धोखा दे रहा है तो डायरेक्टर ली उस पर तो गुस्सा होगा ही होगा। लेकिन उसके बाद भी जो है हमारी सुनबे को ये प्लान ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है। वेल अब जब से हमारे ह्योन सांग ने सुनबे को ये प्लान बताया हुआ होता है तब से हमारी सुनबे ह्योन सांग को काफ़ी ज़्यादा इग्नोर मारने की कोशिश करती है। लेकिन खैर सुनबे ये कब तक कर सकती थी। वेल अचानक से हमारी सुनबे की एक कलीग सुनबे से कहती है कि उन्हें जल्द से जल्द जो है एक वेबिनार अटेंड करने जाना है, जिसके लिए हमारी सुनबे ह्योन सांग और वो कलीग साथ में जाते हैं और साथ ही साथ कार में बैठते टाइम भी वो कलीग जो है पीछे वाली सीट में बैठ जाती है, जिस वजह से हमारी सुनबे और ह्योन सांग आगे वाली सीट में साथ में बैठते हैं। वेल अब वहीं पे दूसरी तरफ हमारा डायरेक्टर ली जो है अपनी शॉप में गया हुआ होता है ताकि वो वापस से जी सांग से मिल सके। लेकिन ऑफ कोर्स जी सांग रोज रोज थोड़ा शॉपिंग करने जाएगी। जी सांग तो इवन अपने काम में बिजी होती है और अपने भाई की कही हुई बात को बार बार सोच रही होती है, जहाँ पर हमारी यौन सांग ने जी सांग से कहा होता है कि यौन सांग नहीं चाहता है कि वो हुंजू के कपड़े बनाए, क्योंकि जी सांग अगर ह्युंजू के कपड़े बनाएगी तो ऑब्वियस सी बात है जी सांग एक ऐसे इंसान के कपड़े बना रही है जिसका बंदा जो है उसे चीट कर रहा है, जिस वजह से हमारी जी सांग ह्योन सांग की बात मान लेती है और वो ह्युंजू को कॉल करने की कोशिश करती है। लेकिन हमारी ह्युंजू कपड़े खरीदने में इतना ज़्यादा बिजी थी कि वो जी सांग की कॉल को पिक नहीं कर पाती। वेल ह्युंजू गई थी अपनी शॉपिंग करने के लिए, वो भी अपने दोस्तों के साथ, और जब हमारी ह्युंजू का स्टेटस इतना हाई हो सकता है तो उसके दोस्तों का भी स्टेटस हाई होगा, जिस वजह से हमारे ह्युंजू के दोस्तों को बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रही होती है ह्युंजू की इस चॉइस, क्योंकि उन लोगों के अकॉर्डिंग जो है बीएमली सिर्फ और सिर्फ ह्युंजू की कंपनी में काम करने वाले एक नॉर्मल सा एम्प्लॉय है जिसकी मंथली सैलरी जो है ह्युंजू से भी कम होगी, जिस वजह से उन लोगों का मानना ये था कि आगे चल के हमारी ह्युंजू बीएमली के साथ खुश नहीं रह पाएगी। लेकिन ये बात सुन के हमारी ह्युंजू काफी गुस्सा हो जाती है और अपने दोस्तों पे चिल्ला देती है ये कहते हुए कि उसे फर्क नहीं पड़ता कि बीएमली कितना कमाता है, उसे सिर्फ और सिर्फ जो है बीएमली की सिंसियरिटी से प्यार हुआ है। वेल अब वेबिनार के दौरान हमारी सुनबे की कलीग नोटिस करती है कि जब तक हमारा ह्योन सांग वेबिनार लेने में लगा था तब तक हमारी सुनबे जो है ह्योन सांग की तरफ ही देख रही थी, लेकिन वो इस चीज़ पर ज़्यादा नोटिस नहीं करती है और वेबिनार खत्म होने के बाद सभी लोग साथ में बैठ के डिनर करते हैं।
वेल अब डिनर करने के बाद हमारी सुनबे की कलीग निकल जाती है वॉक के लिए और साथ ही साथ वो सुनबे और योन सांग को भी चलने के लिए कहती है, लेकिन दोनों के दोनों काफ़ी थक चुके थे, जिस वजह से जो है वो लोग अपने रूम के लिए निकल जाते हैं। लेकिन कुछ देर बाद हमारी सुनबे जो है थोड़ा सा अजीब फील कर रही थी, जिस वजह से खुली हवा में जाने के लिए हमारी सुनबे जो है वापस से बाहर निकल जाती है होटल के। वेल यहाँ से हमें एक दो साल पहले का सीन दिखाया जाता है जब हमारी सुनबे कंपनी में कुछ सामान भूल जाने की वजह से ऑफिस में वापस जाती है और वहाँ जाकर एक ऐसा सीन देख लेती है जिसकी वजह से हमारी सुनबे की पूरी की पूरी लाइफ चेंज हो गई। वेल सुनबे यहाँ पे देखती है कि बीएमली और डायरेक्टर ली आपस में बात कर रहे हैं, जहाँ पर हमारा बीएमली डायरेक्टर ली से पैसे मांग रहा होता है। एक्चुअली में बीएमली के फादर जो है थोड़े अजीब काइंड के पर्सन होते हैं, उन्होंने काफ़ी लोगों से लोन ले रखा होता है और उन्हें वापस पैसे नहीं दिए होते हैं और एज अ सन हमारे बीएमली को सारे के सारे पैसे चुकाने पड़ते हैं। लेकिन ऑब्वियसली बात है, डायरेक्टर ली बीएमली को अपने भाई और फ्रेंड की तरह ट्रीट करता है, जिस वजह से डायरेक्टर ली बीएमली को पैसे दे देता है, सिर्फ ये कहते हुए कि बीएमली को अपने फादर को समझाना चाहिए, अदरवाइज जो है इससे बीएमली की ही लाइफ खराब होगी। और यही मेन रीजन है कि क्यों हमेशा बीएमली डायरेक्टर ली को सीनियर मानता है अपना, क्योंकि भले ही डायरेक्टर ली बीएमली को अपने फ्रेंड की तरह कितना भी ट्रीट क्यों ना कर ले, लेकिन बीएमली को पता है कि वो सिर्फ और सिर्फ डायरेक्टर ली के पैसों में पलने वाला इंसान है। लेकिन अचानक से बीएमली सुनबे को देख लेता है और बीएमली को पता चल जाता है कि सुनबे को सब कुछ पता चल चुका है। मतलब इस सीन के बाद से हमारी सुनबे जो है बीएमली से दूर रहने की कोशिश करती है और कोशिश करती है कि सुनबे और बीएमली का आमने सामने मुलाकात ना हो। लेकिन एक दिन अचानक से बीएमली और सुनबे एक ही लिफ्ट में साथ में चढ़ चुके होते हैं, जिस वजह से जो है फाइनली सुनबे और बीएमली में थोड़ी बहुत बात हो जाती है। वेल यहाँ पर बीएमली आगे से ही सुनबे से कह देता है कि उसे मालूम है कि सुनबे को जो है अब बीएमली के लिए नेगेटिव वाइब्स आती है। सुनबे को लगता है कि वो डायरेक्टर ली का एक डॉग की तरह है, लेकिन बीएमली को इन सब चीज़ों से बिल्कुल भी फ़र्क नहीं पड़ता है। भले ही सुनबे ये सारी की सारी बात जो है सभी लोगों को क्यों ना बता दे, लेकिन फिर भी बीएमली को इससे फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि जो सच है वो सच है। वो एक्चुअली में डायरेक्टर ली का एक डॉग ही है जो कि डायरेक्टर ली के पैसों में पल रहा है। लेकिन जितना कुछ भी बीएमली ने सुनबे को कहा था वो सब कुछ जो है सुनबे के माइंड में आज तक कभी चला ही नहीं। सुनबे जो है फिर वापस से बीएमली के पास जाती है और बीएमली से साफ साफ क्लियर करते हुए कह देती है कि उसे बिल्कुल भी फ़र्क नहीं पड़ता है कि वो डायरेक्टर ली से पैसे लेता है कि नहीं लेता है, और साथ ही साथ सुनबे को जो है ये सारी बातें फैलाने में बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है। इवन सुनबे जो है ये सारी की सारी बातें कब का भूल चुकी थी। सुनबे सिर्फ और सिर्फ जो है इसलिए बीएमली से बार बार भागने की कोशिश कर रही थी क्योंकि सुनबे ने जो है छुप के बीएमली की बातें सुनी थी। वेल फर्स्ट टाइम बीएमली को कोई एक पर्सन मिला था जो कि बीएमली को समझ रहा था, जिस वजह से हमारा बीएमली सुनबे से इम्प्रेस हो जाता है और सुनबे से पूछता है कि क्या वो दोनों साथ में डिनर कर सकते हैं। और सुनबे भी बीएमली के इस प्रपोजल को मना नहीं करती है, जिसके बाद सुनबे और बीएमली साथ में डिनर करते हैं और खूब सारी बातें करते हैं, और जिसके बाद से जो हमारी सुनबे और बीएमली एक दूसरे को डेट करना भी शुरू कर देते हैं। पहले सारी की सारी बातें याद करके हमारी सुनबे जो है एक बार फिर से काफ़ी ज़्यादा दुखी हो जाती है कि तभी अचानक से सुनबे के पास पहुँच जाता है ह्योनसांग।
जहाँ पर हमारा यौन सांग वापस से सुनबे से कहता है कि क्या सुनबे को कोई और प्लान मिल चुका है जिसके थ्रू जो है वो बीएम ली से रिवेंज ले सके। इस टाइम पे हमारी सुनबे ऑलरेडी दुखी होती है और यौन सांग की बात सुन के और भी ज़्यादा गुस्सा हो जाती है, जिस वजह से हमारी सुनबे यौन सांग से चिल्लाते हुए कहने लगती है कि उसे जो है यौन सांग के साथ रिलेशनशिप में नहीं आना है, वो कितनी बार जो है उसे मना कर चुकी है। और साथ ही साथ वो बीएम ली को बहुत ज़्यादा पसंद करती थी, इवन वो दो साल से एक दूसरे को डेट कर रहे थे, तो वो इतनी जल्दी बीएम ली से कैसे गिव अप कर सकती है। वेल यहाँ पर हमारी सुनबे ह्योन सांग को काफ़ी कुछ सुना चुकी थी, जिसके बाद हमारा ह्योन सांग भी शांत नहीं रहता है और वो सुनबे से कह देता है कि जिस तरह से हमारी सुनबे सोच रही है कि क्या पता बीएमली उसके पास वापस से आ जाए, उसी तरह से हमारा ह्योन सांग भी सोचता है। तो किस मुंह से जो है हमारी सुनबे ह्योन सांग से कह सकती है कि वो उससे दूर रहे, क्योंकि ह्योन सांग भी तो सुनबे को लाइक करता है और वो बार बार यही सोच रहा है कि क्या पता कुछ ऐसा हो जाए जिसके बाद सुनबे और ह्योन सांग साथ में रिलेशनशिप में आ जाए। वेल इतना कहने के बाद हमारी सुनबे भी थोड़ी बहुत शांत होती है और वहाँ से दोनों के दोनों जो है अपनी रूम की तरफ निकल जाते हैं। लेकिन यहाँ पर एक और गड़बड़ी हो जाती है कि सुनबे की कलीग जो है वॉक के बाद जैसी अपने रूम में जाती है तो वो सुनबे और ह्योनसांग को ढूंढ रही होती है, लेकिन वो जो है होटल के मिरर से देख लेती है कि बाहर सुनबे और ह्योनसांग अकेले में बात कर रहे हैं। और ऑब्वियसली बात है वो लोग दूर खड़े होकर लड़ने में लगे थे, लेकिन हमारी कलीग को क्या पता कि वो लोग लड़ रहे हैं। कलीग के अकॉर्डिंग तो यही था कि सुनबे और ह्योनसांग अकेले में एक दूसरे से बात कर रहे हैं। वेल अब वहीं पे दूसरी तरफ जब बीएमली अपना काम करने में लगा हुआ था कि तभी अचानक से उसकी नज़र जाती है सुनबे के लिखे हुए नोट्स पे, और वो कोई नॉर्मल नोट्स नहीं थे, वो स्पेशल नोट्स थे। वेल जब भी हमारे सुनबे और बीएमली को एक दूसरे से बात करनी होती थी तो वो लोग जो है रजिस्टर के अंदर वो नोट लिख के एक दूसरे को भेज दिया करते थे। वेल अब सीन नेक्स्ट डे पे शिफ्ट होता है जहाँ पर यूसांग थोड़ी सी बिजी थी, जिस वजह से जो है वो जी सांग के साथ अपनी बेटी ह्यान को भेज देती है टेनिस प्रैक्टिस के लिए। और यहाँ पर एक हल्का सा ट्विस्ट आ जाता है। वेल टेनिस प्रैक्टिस के लिए हमारा डायरेक्टर ली भी गया हुआ होता है और जहाँ पर शुरुआत में डायरेक्टर ली जी सांग को देख के काफ़ी खुश हो जाता है, लेकिन थोड़ी देर में ही हमारे डायरेक्टर ली के सपनों में पानी फिर जाता है क्योंकि वो जी सांग के साथ में हियान को देख लेता है और डायरेक्टर ली को लगता है कि शायद से जी सांग की वो बेटी है। वेल हयान की टेनिस प्रैक्टिस खत्म होने के बाद जी सांग और हियान साथ में बैठ के खाना खा रहे होते हैं कि तभी थोड़ी देर के लिए हमारी जी सांग वॉशरूम के लिए निकल जाती है। और यही टाइम होता है हमारे डायरेक्टर ली के पास हियान से पूछने का, जिस वजह से हमारे डायरेक्टर ली हियान से पूछने लगता है कि क्या वो तुम्हारी मॉम है। लेकिन इससे पहले कि हमारी हियान डायरेक्टर ली को कुछ बता पाती कि तभी जी सांग वॉशरूम से वापस आ जाती है और हियान जो है जी सांग को देखते ही मम्मी कह देती है। और इससे होता यूँ है कि डायरेक्टर ली को कंफर्म हो जाता है कि जी सांग की ही बेटी हियान है। वेल साथ ही साथ यहाँ पे एक फनी सी चीज़ होती है। वेल जी सांग तो डायरेक्टर ली को नहीं देख पाती है, सिर्फ और सिर्फ वो इतना नोटिस करती है कि कोई पर्सन जो है हियान से बात करने में लगा था और वो जी सांग को देखते ही वहाँ से फटाफट भग गया। जिसके बाद हमारी जी सांग हियान से पूछती है कि हियान ने जी सांग को मम्मी क्यों कहा, जिसके रिस्पॉन्स में हमारी हियान जी सांग से कहती है कि एक्चुअली में वो पर्सन जो है तुम्हारे बारे में पूछ रहा था और मुझे लगता है कि वो तुम्हें लाइक करता है, लेकिन वो पर्सन जो है दिखने में काफ़ी ज़्यादा जवान था और मेरी मम्मी कहती है कि तुम काफ़ी बुढ़ी हो चुकी हो, जिस वजह से जो है तुम्हें बुढ़े लड़के ही मिलेंगे।
वेल, भले ही यहाँ पे जी सांग को हियान ने अपनी मम्मी की कही हुई बात बताई हो, लेकिन हमारी जी सांग जो है ये बात सुन के थोड़ा सा गुस्सा हो जाती है क्योंकि उसे पता चल चुका है कि उसकी बहन उसके बारे में क्या सोचती है। अब वहीं पे दूसरी तरफ जब से हमारे ह्योन सांग ने सुनबे से अपने दिल की बात पूरी की पूरी साफ साफ कह दी थी, तब से हमारी सुनबे काफ़ी कोशिश करती है ह्योन सांग से बात करने की, लेकिन हमेशा जो है हमारे ह्योन सांग सुनबे को इग्नोर मार देता है। और एक टाइम पर जब हमारी सुनबे को मौका मिलता है ह्योन सांग से बात करने का, कि तभी अचानक से सुनबे को उसकी एक कलीग का कॉल आ जाता है, जहां पर सुनबे को वो कहती है कि कल किसी ने अर्जेंटली 500 कॉस्मेटिक पीस मंगाए हैं, जिसके लिए हमारी सुनबे को आज के आज जो है उसको ऑर्डर लिखना पड़ेगा। जिसके बाद हमारी सुनबे उस ऑर्डर को लेके ह्योन सांग से वापस से बात करने लगती है कि उतने में हमारी सुनबे का घर आ जाता है। वेल, अब नेक्स्ट डे जब हमारी सुनबे वापस ऑफिस जाती है तो वो अपनी कलीग से माफ़ी मांगती है क्योंकि उसने अपनी कलीग का दिया हुआ काम नहीं करा था, जिस पर हमारी सुनबे को मालूम पड़ता है कि किसी ने ऑलरेडी सुनबे का काम कर दिया है। और ऑफ कोर्स ये और कोई नहीं हमारे ह्योन सांग ही था। ह्योन सांग को मालूम था कि सुनबे की कंडीशन सही नहीं है और वो जल्दी ये बात भूल जाएगी, जिस वजह से जो है ह्योन सांग ने बिना टाइम वेस्ट करे सुनबे का काम कर दिया था। वेल, अब इस इंसिडेंट के बाद से पूरा का पूरा हमारा थीम ही चेंज हो जाता है, जहां पर शुरुआत में सुनबे ह्योन सांग से thank you कहती है क्योंकि ह्योन सांग ने सुनबे की मदद करी। साथ ही साथ सुनबे ह्योन सांग से माफी भी मांगती है क्योंकि जिस तरह से सुनबे की फीलिंग्स है वैसे ही ह्योन सांग की भी फीलिंग्स है। वेल, वहीं पे दूसरी तरफ हमारा बीएम ली काफ़ी दिनों से सुनबे से नहीं मिल पाया था, जिस वजह से वो सुनबे को मैसेज करता है कि वो साथ में डिनर करेंगे आज। लेकिन हमारी सुनबे बीएम ली से बात करने के बजाय सीधा ह्योन सांग के पास जाती है और ह्योन सांग को रात के लिए डिनर के लिए इन्वाइट करती है। और ऑब्वियस सी बात है, सुनबे बुलाए और ह्योन सांग ना जाए ऐसा हो ही नहीं सकता है। जिसके बाद हमारा ह्योन सांग और सुनबे जो है डिनर के लिए निकल जाते हैं। और यहाँ पर हमारी सुनबे बीएम ली को ये मैसेज कर देती है कि वो आज किसी अपॉइंटमेंट में गई हुई है, जिस वजह से वो बीएम ली से नहीं मिल पाएगी। और वैसे कहे तो एक तरह से अच्छा ही हुआ क्योंकि डायरेक्टर ली अचानक से आता है और बीएम ली को अपने साथ किसी ज़रूरी काम के लिए लेके चले जाता है। और वहीं पे दूसरी तरफ एटलीस्ट सुनबे और ह्योन सांग जब साथ में एक साथ डिनर कर रहे थे तो उन दोनों को जो है एक दूसरे को समझने का थोड़ा बहुत मौका मिल जाता है। और अब धीरे धीरे जो है हमारी सुनबे को ह्योन सांग का नेचर अच्छा लगने लगता है। वेल, वहीं पे दूसरी तरफ बीएम ली के साथ उल्टा उल्टा ही होने में लगा हुआ था। वेल, डायरेक्टर ली जो है बीएम ली को अपने साथ मीटिंग पे लेके गया हुआ होता है, जहां पर डायरेक्टर ली के ग्रैंडफादर भी मौजूद थे। लेकिन हमारे डायरेक्टर ली के ग्रैंडफादर जो है मीटिंग के अंदर नहीं लेके जाते हैं बीएम ली को और बीएम ली को बाहर वेट करने के लिए कहते हैं। यहाँ से ये पता चलता है कि डायरेक्टर ली भले ही बीएम ली को जो है अपनी पोजीशन के बराबर का मानता है, लेकिन डायरेक्टर ली के ग्रैंडफादर बीएम ली को एज अ जूनियर ही अभी भी ट्रीट करते हैं। वहीं पे ही दूसरी तरफ हमारी सुनबे और ह्योन सांग डिनर करने के बाद बाहर थोड़ा बहुत टहलते हैं, जहां पर दोबारा से ह्योन सांग सुनबे को अपनी एडवाइस देता है।
लेकिन अभी भी हमारी सुनबे जो है ह्योन सांग के साथ रिलेशनशिप में नहीं आना चाहती थी, जिसके बाद कुछ देर बाद हमारा ह्योन सांग सुनबे को उसके घर तक छोड़ देता है। मतलब सुनबे अपने घर में जा ही रही होती है कि तभी अचानक से सुनबे को बीएमली का कॉल आ जाता है, जहाँ पर हमारी सुनबे बीएमली से क्लियर कर देती है कि उन दोनों का ब्रेकअप कर लेना चाहिए। ये बात सुनते ही बीएमली कुछ ही देर में सुनबे के सामने आ जाता है कि एक्चुअली में तो बीएमली जो है सुनबे के घर के सामने ही खड़ा था, बस सिर्फ और सिर्फ अपनी कार के अंदर बैठा था। और साथ ही साथ यहाँ पर हमारे बीएमली ने सुनबे और ह्योन सांग को साथ देख लिया था और साथ ही साथ कुछ ही देर में हमारी सुनबे ने बीएमली से ब्रेकअप भी कर लिया। यहाँ पर बीएमली को सिर्फ और सिर्फ शक हो रहा था कि शायद से सुनबे और ह्योन सांग जो है रिलेशनशिप में है, लेकिन बीएमली का ये शक हकीकत में तब बदलता है जब कुछ ही देर में वहाँ पे ह्योन सांग भी पहुंच जाता है। वेल यहाँ पर बीएमली सुनबे को कन्विंस करने के लिए काफी रूडली बिहेव कर रहा होता है कि तभी अचानक से ह्योन सांग ये सब कुछ देख लेता है और सुनबे को प्रोटेक्ट करने के लिए वहाँ पे आ जाता है। और उस टाइम पे हमारी सुनबे भी काफी ज्यादा डर चुकी थी, जिस वजह से फाइनली हमारी सुनबे जो है अपना डिसीजन ले लेती है और उसी टाइम पे ह्योन सांग का हाथ पकड़ लेती है और बीएमली को क्लियर कर लेती है कि आज के बाद वो ह्योन सांग के साथ रिलेशनशिप में है। आगे क्या हुआ ये हमें नेक्स्ट पार्ट में पता चलेगा, तब तक के लिए bye।
There was a time when you had me falling to the ground, like a king without a crown. Whoa.